आप देख रहे हैं The Mirchi Fans। आज हम एक ऐसी शख्सियत की बात करने जा रहे हैं जिन्हें मीडिया ने एक नकारात्मक पीएम के रूप में पेश किया। आइए जानते हैं कुछ ऐसे तथ्य जो उन्हें एक बेहतरीन पीएम बनाते हैं। यूं तो भारत को कई बेहतरीन प्रधानमंत्री मिले, लेकिन आज हम उस शख्सियत की बात करने जा रहे हैं जिन्हें दुनिया भारतीय अर्थशास्त्री के नाम से भी जानती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह की। आज के पाकिस्तान के एक छोटे से गाह गांव में पैदा हुए थे मनमोहन सिंह। गांव में ना तो बिजली थी, ना स्कूल और ना ही अस्पताल। मीलों पैदल चलकर स्कूल जाते थे। परिवार की माली हालत बहुत ख़राब थी, पर पढ़ाई नहीं छोड़ी। बंटवारे के समय इनका परिवार भारत आ गया। बहुत दिक्कत थी, पर पढ़ाई के शौक ने पढ़ाई छोड़ने ना दी और पढ़ाई में तेज होने की वजह से ही इन्हें स्कॉलरशिप मिल गई और पढ़ते पढ़ते इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी भी कर ली। फिर प्रोफेसर बने, रिजर्व बैंक के गवर्नर, केंद्रीय मंत्री और देश के प्रधानमंत्री भी बने। पढ़ाई के दौरान इन्हें इंग्लैंड में इकोनॉमिक्स का एडम स्मिथ पुरस्कार मिला था, पर बहुत शर्मीले स्वभाव के थे, जिसकी वजह से इन्हें आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा। बीबीसी को दिए एक इंटरव्यू में मनमोहन सिंह ने बताया कि पढ़ाई के दौरान इंग्लैंड में वे ठंडे मौसम में भी ठंडे पानी से नहाते थे, क्योंकि गर्म पानी के पास भीड़ लगी रहती थी और वह अपने लंबे बाल किसी को दिखाना नहीं चाहते थे। बाद में पढ़ाई पूरी कर वह भारत वापस आ गए और अमृतसर के एक कॉलेज में एज ए प्रोफेसर पढ़ाने लगे। अमृतसर में इनके एक मित्र मुल्कराज आनंद ने इनकी मुलाकात पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से कराई।
नेहरू जी ने इन्हें सरकार ज्वाइन करने को कहा, परंतु कॉलेज के साथ पढ़ाने का कॉन्ट्रैक्ट था, इसलिए मना कर दिया। प्रधानमंत्री बनने के बाद 2005 में इंडिया आसियान मीटिंग ज्वाइन करने के लिए जब मलेशिया गए तो वहां इनका परिचय दुनिया के सबसे ज़्यादा शिक्षित प्रधानमंत्री के रूप में कराया गया। तो आइए नज़र डालते हैं मनमोहन सिंह के उन कामों पर जिन्हें देश कभी नहीं भूल पाएगा। ये वो काम थे जिसने देश की दिशा और दशा दोनों बदल दी। पहला सबसे बड़ा काम उन्नीस सौ इक्यानवे का आर्थिक सुधार यानी इकोनॉमिक्स रिफॉर्म्स। 1990 के दशक में जब देश की अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई थी, तब देश को एक ऐसे फाइनेंस मिनिस्टर अर्थशास्त्री की जरूरत थी जो देश की अर्थव्यवस्था को वापस विकास की पटरी पर ला सके। तब तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव ने मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री बनाया इकोनॉमी में सुधार के लिए। जब वित्त मंत्री बनने की बात मनमोहन सिंह को पता चली तो उन्होंने इसे मजाक समझा। बाद में पता चला कि यह बात सच है। इधर आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इस सुधार पर ध्यान रख रही थी। वहीं देश में लोगों का विश्वास सरकार पर नहीं था। लोगों का कहना था कि ये नेता देश को बेच देंगे। ऐसे में नए नियम लाना एक चुनौती थी। देश की कुछ बड़ी एजेंसियों ने तो साफ कर दिया था कि अगर सुधार सफल हुए तो इसका क्रेडिट सरकार को जाएगा, लेकिन अगर ये सुधार असफल हुए तो जवाबदेही सिर्फ और सिर्फ मनमोहन सिंह की होगी। लेकिन ये सुधार सफल हुए और देश की अर्थव्यवस्था विकास की ओर अग्रसर होने लगी। तो संकट की घड़ी में देश की अर्थव्यवस्था को संभालने और वापस पटरी पर लाने का ऐतिहासिक काम डॉक्टर मनमोहन सिंह ने किया। दूसरा सबसे बड़ा काम आरटीआई एक्ट यानी राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट 2005। देश में दो ऐसे एक्ट बने जिसने आम जनता को सीधे-सीधे फायदा पहुंचाया और इस एक्ट ने आम जनता को एक ताकत भी दी। पहला आरटीआई एक्ट और दूसरा कंज्यूमर एक्ट था।
मनमोहन सिंह की सरकार के सत्ता में आते ही ये एक्ट पास किए गए। आरटीआई एक्ट के जरिए ही लोग सरकारी बाबुओं से सवाल पूछ सकते हैं। इस एक्ट से पहले बहुत से घोटाले होते थे और सरकारी बाबू जानकारी कॉन्फिडेंशियल बोलकर घोटाले को दबा देते थे। हालांकि इसी एक्ट की वजह से मनमोहन सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगे, लेकिन इस एक्ट को पास करने और ज़मीन पर लाने के लिए सरकार की नीयत पर कोई संदेह नहीं किया जा सकता। तीसरा महत्वपूर्ण काम मनरेगा साल 2005। मनरेगा यानी महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005। यह एक ऐसा एक्ट था जिसने मानो गरीब जनता और सरकार के बीच रिश्ते को और मजबूत कर दिया। ये एक्ट रोजगार की गारंटी थी सरकार की तरफ से, और अगर सरकार तय रोजगार ना दे पाए तो एक निश्चित रकम लोगों के खाते में सरकार डालती थी और रोजगार ना दिला पाने वाले सरकारी बाबुओं पर कार्रवाई की जाती थी। मोदी जी ने मनरेगा को मनमोहन सरकार की सबसे बड़ी असफलता बताया था, परंतु सरकार में आने के बाद उन्होंने भी इसे बंद नहीं किया। चौथा सबसे महत्वपूर्ण काम सिविल न्यूक्लियर डील 2008। देश की तरक्की के साथ देश में ऊर्जा की मांग बढ़ रही थी। गांव-गांव बिजली पहुंचाने के लिए और बिजली की बढ़ती ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बिजली का उत्पादन करना ज़रूरी था। बिजली उत्पादन के लिए न्यूक्लियर प्लांट एक अच्छा स्रोत है, परंतु विपक्ष ने आरोप लगाया कि यह सरकार अमेरिका के हाथों कुछ और बेचना चाहती है। कांग्रेस की सहयोगी पार्टी कम्युनिस्ट ने तो ये ऐलान कर दिया कि अगर ये डील होती है तो वह अपना समर्थन वापस ले लेगी और सरकार गिर जाएगी। इन सब के बावजूद मनमोहन सरकार ने ये ऐतिहासिक डील पूरा किया और सरकार भी बचा ली। इसी डील की वजह से आज देश में बिजली की पूर्ति करना संभव हो पाया है।
पांचवा सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण काम फूड सिक्योरिटी बिल 2013 है। चीन से युद्ध के दौरान देश में अकाल पड़ा था, जिसने देश को बहुत प्रभावित किया था। हरित क्रांति के बाद स्थिति बदली, परंतु आज भी देश के एक बड़े तबके को भरपेट भोजन नहीं मिल पाता था। ऐसे में मनमोहन सरकार का फूड सिक्योरिटी बिल को लाना गरीब लोगों के लिए मानो किसी वरदान से कम नहीं था। इस बिल के लिए मनमोहन सरकार की जमकर विदेशों में तारीफ की गई। हालांकि इस बिल पर भी आरोप लगाया गया कि इसमें जमकर भ्रष्टाचार किया गया है। हालांकि ये और बात है, लेकिन इस बिल को लेकर आने के लिए सरकार की नीयत पर सवाल नहीं किया जा सकता। इस बिल को लाना ये बताता है कि मनमोहन सरकार गरीब जनता के लिए कार्यरत थी। तो ये थे मनमोहन सिंह सरकार के वो काम जिसे देश कभी नहीं भूल पाएगा और देश की जनता हमेशा डॉक्टर मनमोहन सिंह की शुक्रगुजार रहेगी। आप देख रहे थे The Mirchi Fans का ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।